दोस्तों, अभिनेत्री sonam kapoor ने 20 अगस्त 2022 को मुंबई में एक स्वस्थ बच्चे को जन्म दिया। इस गुड न्यूज से पूरा कपूर और आहूजा खानदान बेहद ही खुश हुआ। कपल ने सभी डॉक्टरों, नर्सों, परिवार, दोस्तों और शुभचिंतकों को अपना सपोर्ट के लिए धन्यवाद दिया। अब अभिनेत्री अपने मदरहुड फैंस को एंजॉय कर रही है। हाल ही में उन्होंने अपने पूर्व में की गई प्रेगनेंसी प्लानिंग के बारे में बात की। दोस्तों, vogue india के साथ एक इंटरव्यू में sonam kapoor ने स्वीकार किया कि कोविड नाइन्टीन के चलते उनके बच्चे की योजना में देरी हुई। अभिनेत्री कुछ समय पहले ही बच्चा चाहती थी और इनके लिए अब और इंतजार नहीं करना चाहती थी। उन्होंने स्वीकार किया कि साल 2020 में उन्होंने कहानियां सुनी थी कि कितने माता-पिता को अस्पताल में जाने और महामारी के कारण गर्भावस्था के दौरान जटिलताओं का सामना करने के लिए बहुत कुछ झेलना पड़ता है। तब उन्होंने इंतजार करने का फैसला किया था और 9 जून 2021 को अपने जन्मदिन पर सोनम ने आनंद से कहा कि अब और इंतजार नहीं कर सकती, यही वह समय है जब उन्हें इनकी प्लानिंग करनी चाहिए। इसके बाद अभिनेत्री दिसंबर 2021 में प्रेग्नेंट हुई। sonam kapoor ने यह स्वीकार किया कि उन्होंने अपनी उम्र के कारण प्रोजेस्टेरोन शॉट लेना शुरू कर दिया था और मुंबई व लंदन में उनका चेकअप हुआ था। sonam kapoor और उनके पति आनंद आहूजा इन दिनों अपने इस नए चरण का पूरा आनंद ले रही हैं। दोस्तों, आप भी comment करके इनको बधाई दे सकते हैं।